Arth Parkash के दर्शकों का स्वागत है। आज हम एक नया शो आपके सामने शुरू करने जा रहे हैं, जिसका मकसद है कि शहर में जो भी मुद्दे जनता से जुड़े हुए हैं उन मुद्दों को आपके सामने लाएं और उनसे किस तरह से आप जो है डील कर सकते हैं इसके बारे में भी जानकारी दें। <clears throat> ताज़ा तरीन मामला हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है स्वास्थ्य विभाग का। स्वास्थ्य विभाग ने एक एडवाइजरी बीते दिनों जारी करी थी कि डॉक्टर जो हैं सरकारी अस्पतालों के, वो ब्रांडेड मेडिसिन ना लिखकर जेनरिक मेडिसिन्स लिखें। बहुत सारे स्टोर्स जो हैं केंद्र सरकार की ओर से और chandigarh स्वास्थ्य विभाग ने उन्हें इंप्लीमेंट करते हुए आगे वो स्टोर्स खोले हुए हैं, जिनमें अमृत फार्मेसी, प्रधानमंत्री के नाम से भी कई सारे स्टोर्स खोले गए हैं। तो इन स्टोर्स के ऊपर सस्ती जेनरिक दवाइयां मिलती हैं, लेकिन chandigarh के सरकारी अस्पतालों में कुछ डॉक्टर अपने लाभ के लिए और अपने अपने निजी स्वार्थ के लिए मरीजों को महंगी ब्रांडेड दवाइयां विभिन्न कंपनियों की जो है प्रिस्क्राइब कर रहे थे, जिसका कि हाल ही में खुलासा हुआ है। इस खुलासे में स्वास्थ्य विभाग ने जो बताया कि सेक्टर 16 के हॉस्पिटल में एक डॉक्टर लगातार मरीजों को जो है ब्रांडेड दवाइयां प्रिस्क्राइब कर रहा था, लेकिन जब उसे इसके लिए रोका गया वरिष्ठ डॉक्टरों की ओर से, तो फिर भी उसने जो है लिखना बंद नहीं किया। जब उस ऑब्जेक्शन के बारे प्रशासन के अफसरों का फरमान उसे सुनाया गया तो उसने बाकायदा लिखित में माफी मांगी और लिखित में माफी मांगकर आगे से ब्रांडेड दवाएं ना प्रिस्क्राइब करने की बात बाकायदा लिख कर जो है स्वास्थ्य विभाग को दी। लेकिन इसके बाद उस डॉक्टर ने क्या नायाब तरीका निकाला कि उसने जो है ओपीडी के कार्ड पर ब्रांडेड दवा लिखने की बजाय एक साधारण पर्ची के ऊपर ब्रांडेड दवा को लिखना शुरू किया, और वो भी बिना दस्तखत के। इसको भी स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टरों ने जो है उन पर्चियों को पकड़ा और पकड़कर जो है स्वास्थ्य सचिव यशपाल गर्ग के पास जानकारी दी कि एक डॉक्टर जो कि डेपुटेशन पर दूसरे राज्य से यहां पर आया था और पिछले 9 साल से वो लगातार यहां पे टिका हुआ था। हालांकि डेपुटेशन का समय काफी कम रहता है, लेकिन चूंकि chandigarh प्रशासन के पास, स्वास्थ्य विभाग के पास डॉक्टरों की hospitals में कमी है, तो डेपुटेशन पर पंजाब और हरियाणा दोनों जगह से डॉक्टर आते रहते हैं। तो वो 9 साल से यहाँ पे अपनी सेवाएं दे रहे थे, लेकिन वो मरीजों को ब्रांडेड दवाएं लिख के कंपनियों की मजबूर करके ज़्यादा पैसे देने के लिए जो है एक तरह से मजबूर कर रहे थे। और इसी कड़ी के अंदर जो है स्वास्थ्य विभाग ने जब उनको पकड़ा तो वो अपनी बात से साफ मुकर गए, क्योंकि उस पर्ची के ऊपर उनके दस्तखत नहीं थे। लेकिन स्वास्थ्य विभाग के सचिव यशपाल गर्ग ने कार्रवाई करते हुए तत्काल प्रभाव से डॉक्टर को उनके मूल राज्य में रिपेट्रिएट करने का जो है आदेश जारी कर दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि डॉक्टर के खिलाफ जो है अनुशासनात्मक कार्रवाई भी की जाएगी, क्योंकि ये एक आम आदमी से जुड़ा हुआ मसला है। केंद्र सरकार पहले ही इसके ऊपर निर्देश दे चुकी है कि बड़ी कंपनियों की ब्रांडेड दवाई लिखने की बजाय जेनरिक मेडिसिन ही डॉक्टरों को लिखनी होगी, क्योंकि इसमें जो है पहले से महंगाई से जूझ रहे लोगों के लिए एक राहत का काम जो है, राहत देने का काम केंद्र सरकार ने किया है। अब देखने वाली बात यह है इसके अंदर कि आगे ये डॉक्टर इसको फॉलो करते हैं या नहीं, दूसरे जो hospitals हैं वहां के डॉक्टर इसे फॉलो करते हैं या नहीं, ये सबसे बड़ी बात, मुख्य बात रहेगी। क्योंकि हिदायतें तो लगातार प्रशासन या स्वास्थ्य विभाग की ओर से दी जाती रही हैं, लेकिन इनके ऊपर अमल करना जो है वो अभी शुरू नहीं हुआ है। एक ऐसा ही मामला सेक्टर 16 में केमिस्ट का आया था, जिसे बड़े कम रेट पर जो है किराए पर दुकान दे दी गई थी। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की इसमें मिलीभगत थी और ये दुकान जो है बड़े मामूली से किराए पर दी गई थी। ये डॉक्टरों और केमिस्ट और कंपनियों का एक नेक्सस है, जो नेक्सस जो है अपनी मनमर्जी से मरीजों को लूटने का काम करता है। उन दवाओं के अंदर बकायदा जो है हिस्सेदारी कुछ डॉक्टरों की रहती है, कंपनियां उनसे एक कमिटमेंट ले लेती हैं कि इतने लाख की या इतनी की दवाई आप प्रिस्क्राइब करो, हम इसके ऊपर आपको ये गिफ्ट देंगे। उसमें बोर्डिंग और लॉजिंग से लेके गाड़ियों तक की जो है पेशकश डॉक्टरों को की जाती है कि हम आपको गाड़ी दिलवा देंगे। और यही जो है भ्रष्टाचार का कारण अस्पतालों में बन रहा है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग ने एक बड़ा अच्छा कदम उठाया है। वो कदम ये उठाया है कि hospitals के अंदर अब मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स जो विभिन्न कंपनियों के आते थे उनकी एंट्री बंद कर दी गई है। और डॉक्टरों को भी एक जो चीज लिखने के लिए बोली गई है कि कुछ अप्रत्याशित स्थितियों में जो मेडिसिन्स वो प्रिस्क्राइब करते हैं ब्रांडेड दवाएं, क्योंकि कई परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि जहां डॉक्टर को एक मजबूरी में है ब्रांडेड दवा लिखनी पड़ती है, तो ऐसी अप्रत्याशित स्थिति में दवाई लिखें मरीज को उसके उपचार के लिए, लेकिन उसकी डायरी में बकायदा एंट्री भी करें। ये बताया जाए कि ये दवा इस दिन लिखी गई थी इस मरीज को और इसलिए लिखी गई थी, वो कारण भी बताना होगा। तो ये बड़ा अच्छा कदम स्वास्थ्य विभाग की ओर से उठाया गया है, जिससे कि आम लोगों को एक राहत मिलने की और बढ़ाया गया कदम बताया जा सकता है और उसको आसार हैं कि राहत मिलेगी भी। मरीजों का जो लूटना डॉक्टरों ने शुरू कर रखा था कुछ डॉक्टरों ने, तो वो भी बंद होगा। लेकिन अभी भी चुनौतियां स्वास्थ्य विभाग के सामने हैं, क्योंकि ये एक डॉक्टर नहीं है। एक डॉक्टर तो मिसाल के तौर पे मामला सामने आया है, बहुत से डॉक्टर इसी प्रैक्टिस में जुटे हुए हैं और मरीजों को लगातार जो है वो परेशान किया जा रहा है ब्रांडेड दवाएं लिख के। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, इसके बारे में आप कमेंट करके हमें बताएं और अगले मुद्दे के लिए तैयार रहें जिस पर हम आपकी प्रतिक्रिया लेना चाहेंगे। धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।